Hello and welcome dear students. तो जनरल नॉलेज का जो अगला टॉपिक है वो है पंचायती राज एक्ट 1989। मैं इस वीडियो में मैं आपको ज़्यादा नहीं बताऊंगा क्योंकि ये जो टॉपिक है काफ़ी ज़्यादा डिटेल से मैंने पढ़ाया हुआ है। मैं आपको यहाँ पे सिर्फ कुछ ही क्वेश्चंस बताऊंगा जिनके मुझे लगता है सबसे ज़्यादा चांसेस हैं आने के। तो मैं इस वीडियो में आपको यही कुछ 15, 20, 25 क्वेश्चंस तक बताऊंगा क्योंकि ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, काफ़ी डिटेल में मैंने पढ़ाया हुआ है इसको। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या-क्या आ सकता है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं जो ये पंचायती राज एक्ट है 1989 वाला, इसमें कितने सेक्शंस हैं वो तो है ठीक, लेकिन सॉरी कितने चैप्टर्स है या पार्ट्स हैं, तो याद रखना इसमें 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 15 पार्ट्स है, 14 पार्ट्स थे और आपको पढ़ना है अमेंडेड अप टू 2018 तक। और ये सारा जो भी ऊपर से नीचे तक आपने देखा ये अमेंडेड अप टू 2018 ही चल रहा है, ठीक है। अब रिसेंटली कुछ चेंजेस आई अक्टूबर 17 2020 को, इसी साल अक्टूबर में कुछ चेंजेस आई। क्या मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अमेंड किया इसको। अमेंड करने के बाद इस मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने खास बात क्या की, मैं यहां पे आपको समझाता हूं। रुकिए रुकिए रुकिए। इसके बदले आपको याद रखना है district planning and development board के बदले डीडीसी आया, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल। बस ये याद रखना, ये आप एक क्वेश्चन याद रखना। ये मुझे पता है कि अमेंडेड अप टू 2018 ही पढ़ना है, लेकिन करंट अफेयर में सवाल तो आ सकता है ना, बस ये एक पॉइंट याद रखना, ठीक है। ओके, पहले मैं आपको ट्रिक समझाऊंगा कि आप कैसे पार्ट्स याद रखोगे, क्योंकि सवाल आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है यहां से सवाल आना कि कौन सा चैप्टर क्या बोलता है या कौन सा पार्ट क्या बोलता है। तो आपको जो ट्रिक है वो मैं आपको समझाता हूं, देख लीजिए आपको याद क्या रखना है। <clears throat> वन है सन। सन में आप इमेजिनेशन लाओ कि सन में आप प्रिलिमिनरी एग्जाम देते हो, ठीक है, एग्जाम देते हो किसका, पंचायत का एग्जाम देते हो, ठीक है, या वार्ड मजलिस और हल्का मजलिस का एग्जाम देते हो या कुछ भी कुछ भी। तो वन सन दोनों है, वन सन तो आपको याद रखना है कोई प्रिलिमिनरी एग्जाम है पंचायत का, और इसमें वार्ड मजलिस की भी है, हल्का मजलिस के भी है, सारे लोग आए हुए हैं एग्जाम देने के लिए, ठीक है। टू शू, आपको दिमाग में रखना है शू, शू मतलब जूता। तो जब आपका रिजल्ट है तो आप हल्का पंचायत <clears throat> हल्का पंचायत में चले गए दौड़ दौड़ के बिना जूते के रिजल्ट सुनने के लिए। बस ये दो थोड़े से टफ है, बाकी इजी है। <clears throat> ये दो थोड़े से टफ भी नहीं है, बहुत इजी है, <clears throat> लेकिन थोड़ा सा बाकी के हिसाब से। थ्री है ट्री, आपको याद रखना है ट्री जो होता है ना वो बहुत पावरफुल होता है। देखो भाई ट्री बहुत मजबूत होता है, पावर। फोर डोर, डोर लगाया जाता है जहां पे प्रॉपर्टी हो, जहां पे प्रॉपर्टी ना हो उसको क्या डोर लगाओगे।
गेट भी लगाओगे उसी को जिसमें प्रॉपर्टी है। भाई प्रॉपर्टी को ही तो गेट लगाओगे, डोर लगाओगे, बहुत आसान है। अच्छा, फाइव है हाइव। हाइव का मतलब आपको पता है ना, हाइव <clears throat> जहां से हनी, हनी बनता है, उस हाइव का आप दिमाग में रखना है आपको कि हाइव जो है उससे बिजनेस बन कर सकता है बंदा, हनी, हनी का बिजनेस, ठीक है ना, शहद का बिजनेस। इसी तरह नाइन है वाइन, वाइन का भी बिजनेस आपको याद रखना है। इन दोनों का बिजनेस करना है, एक तो हाइव का और हाइव से हनी का और फिर वाइन का। अच्छा, सिक्स है ब्रिक्स, ब्रिक्स से बी डी सी याद रखना, ब्रिक्स से ब्लॉक, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल, या आप याद रखो ब्लॉक लेवल जो होगा वो थोड़ा सा ब्रिक्स से बनाया हुआ होगा, थोड़ा सा स्टैंडर्ड होगा, तो ब्रिक्स से ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल। अच्छा, सेवन है हेवन, हेवन से याद रखना कि पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, अरे भाई हेवन जन्नत, उधर पावर डिस्ट्रीब्यूशन है, है ना, किसी को ज्यादा ताकत है, किसी उससे कम, उससे कम, ठीक है ना। तो पावर डिस्ट-, पावर डिस्ट्रीब्यूशन जो आपने वहां पे भी पढ़ा, जो मैंने शेड्यूल्स पढ़ाया हुआ था ट्रिक, तो सेवन याद रखना हेवन, तो हेवन में याद रखना वहां पे पावर और अलग-अलग फंक्शन होते हैं, हेवन के भी है ना टाइप्स। ओके, एट गेट नाइन हेन। अच्छा हेन, हेन याद रखना कि इलेक्शन में इलेक्शन वोट मांगने के लिए हेन दे रहे हैं, मुर्गा मुर्गी दे रहे हैं कि जाओ भाई इलेक्शन हमें, हमको ही वोट देना, तो ये आपको, आपको याद रखना है। अलेवन आपको याद रखना है रामबन, अलेवन रामबन याद रखना है। रामबन क्या है, डिस्ट्रिक्ट है, ये आपको याद रखना है डिस्ट्रिक्ट। अमेंडेड अप टू 2018 है, तो district planning and development board ही है वहां पे, अमेंडेड अप टू 2018 जब आएगा, जब करंट अफेयर में आएगा कि रिसेंटली क्या चेंज लाई मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने, तो आप बताना। ट्वेल्व है ट्यूबवेल, ट्यूबवेल को पंप करने के लिए बहुत पावर चाहिए ना, तो पावर याद रखना। अच्छा थर्टीन से याद रखना थ्री, थ्री जो है इसमें आपको ये याद रखना है कि पंचायत अदालत का थ्री कोरम है, नंबर ऑफ जजेस कितने होने चाहिए पंचायत अदालत का कोरम बैठ जाए और वो काम करे आगे, तीन, तीन होने चाहिए मिनिमम। और आपको फिर याद रखना है फोर्टीन मिसलिनियस, ठीक है, ये आपको याद रहेगा। सर कैसे याद रहेगा मैं आपको बताता हूं। One sun, two shoe, three tree, okay, four door, five hive, six bricks, seven heaven, eight gate, nine wine, ten hen, eleven Ramban, twelve tubewell, thirteen quorum, thirteen sorry thirteen आपको रखना है थ्री से पंचायत अदालत का कोरम, फोर्टीन मिसलिनियस। अब यहाँ पे कहीं जगह खाली अगर हो तो मैं आपको ट्रिक, क्योंकि ट्रिक के बाद हमेशा खाली जगह पे प्रैक्टिस करनी चाहिए। चलो प्रैक्टिस खाली जगह है नहीं तो फिर भी मैं यहाँ पे ही प्रैक्टिस कर लेता हूँ। चलिए <clears throat> एक सेकंड, पेन यहाँ पे था कहीं, रुकिए, हाँ मिल गया पेन। तो देख लीजिए, वन सन, सन में एग्जाम दे रहे हैं प्रिलिमिनरी, और कौन से लोग हैं, वार्ड मजलिस, हल्का मजलिस वाले हैं ना, ठीक है, ओके।
टू शू, शू के बगैर चले गए हल्का पंचायत रिजल्ट देखने के लिए। बस ये थोड़े से डिफिकल्ट है वन और टू, बाकी आसान है। देखो भाई थ्री, ट्री बता मुझे, ट्री में क्या होता है? पावर होता है कि नहीं? पावरफुल होता है कि नहीं? पावर, ठीक है ना। अब आप मुझे याद करो, याद करो, फोर डोर था, डोर किसको लगाई जाती है? प्रॉपर्टी को। बहुत आसान है, ऐसे होता है मेरे दोस्तों, बहुत आसान ऐसे होता है। फाइव, मुझे ऐसे वैसे कोई बात नहीं याद रहती, मैं आपको अपनी बात बताऊं, मैं जिंदगी में कभी बात नहीं याद रखी है, मैं दिमाग पे स्ट्रेस देता ही नहीं हूं, मैं हमेशा ट्रिक से ही याद रखता हूं, नहीं तो याद ही नहीं रखता। फाइव हाइव, अब हाइव का तो बिजनेस करना है तो बिजनेस, ठीक है ना। सिक्स, सिक्स था ब्रिक्स, अच्छा सिक्स था ब्रिक्स, बी से ब्रिक्स तो ब्रिक्स क्या? Block development council. अच्छा सेवन से है हेवन, हेवन में है पावर डिस्ट्रीब्यूशन, ये मुझे हेवन याद है शेड्यूल से भी, हेवन में है पावर डिस्ट्रीब्यूशन, क्योंकि वहां पे भी हेवन में पावर डिस्ट्रीब्यूशन आया, seventh schedule, central list, state list, तो यहां पे पावर है, ठीक है। सेवन हेवन। एट है गेट, गेट भी लगाया जाता है कहां पे? जहां पे प्रॉपर्टी है, ठीक है। अच्छा नाइन है, नाइन क्या था? नाइन था वाइन, वाइन। अच्छा वाइन का तो हो जाएगा जिस तरह से हाइव का बिजनेस, वाइन का भी बिजनेस। उसके बाद टेन है हैन, मुर्गी क्यों देते हैं? ताकि वोट मिले कहां पे? इलेक्शंस में, तो टेन है इलेक्शंस। अलेवन से मैंने बताया था, अलेवन टू अलेवन मैंने बोला था डिस्ट्रिक्ट का नाम, हाँ अलेवन था ये रामबन, ये याद आपको रखना है रामबन। देखो मैं भी आपके सामने ही ये ट्रिक देखा, मैंने भी कब की बनाई थी लेक्चर में, इंसान को बोलने की एक अच्छी आदत होती है। तो अलेवन है, लेकिन फिर भी जो ऐसे करता है ना, फिर जैसे मैं अभी कर रहा हूं ऐसे ट्रिक याद रहती है, याद रखना। तो अलेवन है रामबन, रामबन मुझे बताया रामबन क्या है? डिस्ट्रिक्ट है ना, तो अलेवन रामबन, रामबन से डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग डेवलपमेंट बोर्ड। ट्वेल्व से ट्यूबवेल, ट्यूबवेल को पंप करने के लिए बताइए क्या चाहिए? बहुत ज्यादा चाहिए पावर। थर्टीन से मुझे थ्री याद है, क्योंकि थ्री जो है ना ये पंचायत अदालत का कोरम है, इतने जजेस चाहिए, ये भी एक कंसेप्ट आप याद रखना। और फिर लास्ट में फोर्टीन है मिसलिनियस। आप बोलोगे सर फोर्टीन ही है पार्ट्स, लेकिन मेरे दोस्तों ये एक अलग पार्ट माना जाता है। ओरिजिनली जब ये पंचायती राज एक्ट 1989 आया तो ओरिजिनली ये नहीं था, ओरिजिनली ये नहीं था, ओरिजिनली 14 पार्ट्स थे, लेकिन आपके सिलेबस में जो है अमेंडेड अप टू 2018 15 पार्ट्स। तो इस पे मैंने ट्रिक पे थोड़ा ध्यान दे दिया। और आप बोलोगे सर यहाँ पे भी प्रॉपर्टी, यहाँ पे भी प्रॉपर्टी, भाई यहाँ पे प्रॉपर्टी हल्का पंचायत, पावर हल्का पंचायत का, यहाँ पे पावर बीडीसी का, प्रॉपर्टी बीडीसी का, बिजनेस बीडीसी का, ठीक है। ओके, ये तो ट्रिक आपको याद हो गई होगी, मुझे पूरी उम्मीद है। <clears throat> अब मैं आपको ऊपर ऊपर से, क्योंकि इससे सवाल आ सकता था इसीलिए मैंने आपको ट्रिक बताई। अब मैं आपको ऊपर ऊपर से बताऊंगा कि कहां से सवाल आ सकते हैं, ठीक है।
तो देख ले, देख लीजिए, सवाल आ सकता है, दस पंद्रह सवाल बोलूँगा। हम्म, सवाल आ सकता है यहाँ से। हाँ भाई, एनफोर्समेंट वाला डेट और अडॉप्शन वाला डेट याद रखना आप, आ, आप याद रखना। हल्का पंचायत, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल और D P D B district level पे ये याद रखना। चैप्टर कितने ओरिजिनली थे, अब पंद्रह और इतने सेक्शंस शेड्यूल्स याद रखना। और आपको याद रखना है प्रिलिमिनरी में क्या क्या है, टाइटल वाइटल ऊपर पर से याद रखो। यहाँ पे आपको याद रखना है, हाँ सवाल आएगा इधर से, आप बताइए जो ये वार्ड मजलिस है उसकी मीटिंग कब होती है? उसकी मीटिंग एटलीस्ट वंस होती है तीन महीनों में। अच्छा, ये तो वार्ड मजलिस था, जो पूरा हल्का मजलिस है उसकी मीटिंग कब होती है? उसकी मीटिंग होती है दो मीटिंग्स पर ईयर। तो एक वार्ड मजलिस की मीटिंग होती है at least once per three months. पूरे हल्का मजलिस की मीटिंग होती है at least two meetings per year. पूरा याद रखो, वहां पे तीन महीनों में एक मीटिंग कम से कम, यहां पे एक साल में दो मीटिंग कम से कम। और, और ये तो गांव की बात थी और गांव के पार्ट की बात थी, लेकिन यहां से जो पंचेस और सरपंच है, डायरेक्टली, डायरेक्टली सरपंच भी पंच भी, सरपंच भी पंच भी, डायरेक्टली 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 इलेक्ट होते हैं, तो वो बनाते हैं, बताइए हल्का पंचायत के वो पार्ट होते हैं। और हल्का पंचायत में भी मीटिंग होती है, ये बहुत ज्यादा मीटिंग करते हैं सरपंच और panches, at least once per month. तो सवाल आएगा, ये आपको पता है, यहां पे भी क्लियर होगा। ये चीजें जो मैं इंपॉर्टेंट वाली है ना, वो यहां पे भी मैंने बनाई हुई है, तो वहां पे भी ये रिपीट होगा। <clears throat> फिलहाल इतना ही जानना है, सवाल इतना ही, मैं इस, इस पेज में मैं इतना ही बोलूंगा आपको। हल ये क्या बोला <laughs> सरपंच पंचेस का डायरेक्ट इलेक्शन, सरपंच सात से ग्यारह एक्सक्लूडिंग सर, सॉरी मेंबर सात से ग्यारह एक्सक्लूडिंग सरपंच। दूसरा पॉइंट, इनकी मीटिंग होती है एटलीस्ट तीन महीनों में, और प्रिजाइड कौन करता है? उसका पंच, उस गांव के पार्ट का पंच। पूरे गांव हल्का मजलिस की मीटिंग होती है एक साल में कम से कम दो बार। प्रिजाइड कौन करता है? सरपंच या नायब सरपंच, या ठीक, ठीक है, इतना याद रखा। अच्छा, यहां पे मीटिंग होती है at least once per month, preside कौन करता है? सरपंच। अब ये चीजें तो या, याद रखेंगे, लेकिन और एक सवाल आ सकता है, वार्ड मजलिस का दूसरा नाम वार्ड सभा, ओके, हल्का मजलिस का और एक नाम ग्राम सभा, ये सवाल आएंगे। बाकी जो है कोरम वन बाई टेन, तो बाकी जो है कम चांसेस है। वैसे मैंने बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है, कम चांसेस है। ये चीजें मैं, मैंने जो बोली आगे दूसरे पेज पे भी क्लियर हो जाएंगे। इसमें सवाल आएगा हल, देखो भाई, अब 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 गांव है, पूरा गांव का पार्ट है, यहाँ पे बनेगा क्या, यहाँ पे बनेगा पंच, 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 पंच। पूरा गांव इलेक्ट करेगा सरपंच को, अपना अपना वार्ड पंच को इलेक्ट करेगा, पूरा गांव इलेक्ट करेगा सरपंच को। और सरपंच और पंच का इलेक्शन जो होगा डायरेक्टली होगा, लोग वोट करेंगे और करेंगे करेंगे पंचेस और सरपंचेस को इलेक्ट और बनाएंगे बनाएंगे अपने हलके में बनाएंगे हल्का पंचायत। और इसी हल्का पंचायत के बारे में बात करेंगे, यहां पे हम आपको बताएंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। हल्का पंचायत जो है ना, ये पॉइंट याद रखना, पांच साल की टर्म, ठीक है। बाकी ये भी याद, याद रखो, वुमेन की रिजर्वेशन होनी चाहिए, not come, not less than, not come than one by third नहीं होने चाहिए, इससे ज़्यादा वुमेन हो सकते हैं रिजर्वेशन में। ये याद रखो, सेक्रेटरी वी एल डब्ल्यू होता है, एम डब्ल्यू होता है या ग्राम सेवक होता है। डिस्क्वालिफिकेशन फॉर मेंबरशिप में आप याद रखना, ये एज का देख लेना, ट्वेंटी वन ईयर्स अंडर के एज होगा तो डिस्क्वालीफाई होगा। और याद रखना कि परमानेंट, ये तो पता है परमानेंट, और ये चीज़ें ऊपर पर से देख लो एक बार। रिमूवल ऑफ सरपंच एंड नायब सरपंच याद रखना, two third majority of total membership जो है प्रेजेंट वो रिमूव कर सकते हैं। कौन से ग्राउंड्स पे रिमूव कर सकते हैं, एक बार नजर मार दो, क्योंकि कहीं से भी सवाल आ सकता है वहां से। अपॉइंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर में सवाल अगर आएगा, हम्म, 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 इधर से सवाल नहीं आने के से ये, ये सवाल आ सकता है कि एडमिनिस्ट्रेटर जो होगा, अपॉइंटमेंट एडमिनिस्ट्रेटर जो होगा उसका पोस्ट एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से कम नहीं होना चाहिए और वो छः महीनों से ज़्यादा काम नहीं कर सकता, छः महीनों तक इलेक्शन होना चाहिए। और सवाल इधर से आ सकता है, पावर एंड फंक्शन में आ सकता है सवाल, हम्म, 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 नहीं आ सकता क्योंकि मैं ज़्यादा बोलूँगा तो अभी आप बोलोगे सर इतना ज़्यादा तो नहीं है, मैं बस ट्वेंटी थर्टी क्वेश्चन ही बता दूंगा आपको। प्रॉपर्टी में सवाल आ सकता है, हल्का पंचायत फंड होता है, मत रखो कुछ याद, हाँ लेकिन आपके वहाँ पे बजटिंग फॉर पंचायत है ना, थोड़ा सा इस फंड को देखो कि फंड कहाँ से आता है, थोड़ा सा इसको देखो, थोड़ा सा इसको देखो। बाकी इम्पोजिशन ऑफ फी बाय हल्का पंचायत मत रखो याद, कुछ दूर से जो आपको नज़र लगे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये रखो याद, लेकिन मैं यहाँ पे कम चीज़ें बताऊंगा क्योंकि आपका एग्ज़ाम है और मैं चाहता हूँ कि मैं सिर्फ ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन ही बता दूँ। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा ये ना, चलो छोड़ दो इसको। सवाल आ सकता है इधर से action against levy of tax by हल्का, इसमें वैसे हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, लेकिन सवाल इसमें मैं क्या बताऊं आपको, सवाल छोड़ दो इसको, आप कंफ्यूज हो जाओगे। <clears throat> बहुत ज़्यादा है ना, मैंने काफ़ी डीपली पढ़ाया हुआ है इसको, बहुत ज़्यादा डीपली, और जितना ज़्यादा डीप पेपर आएगा हमारे पेड स्टूडेंट्स का फ़ायदा है, मैं बार बार बताता हूँ।
इसमें कंडक्ट ऑफ बिजनेस में आप याद रखोगे मीटिंग ऑफ हल्का panchayat at least once in month होती है, ये मैंने आपको बताया ऊपर भी, बस यही इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है जो मैंने ऊपर भी बताया। बाकी आप याद मत रखो, ये बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। हाँ, यहाँ से याद रखो कि फिर से बोलूंगा, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, क्योंकि इससे दो मार्क्स आएंगे, आएंगे ना, तीन मार्क्स आएंगे, चलिए चार आएंगे, तो मैं कोशिश कर रहा हूं कि ये इसी में आ जाए जो मैं आपको बता रहा हूं। तो याद रखिए कि याद रखिए ये जो एक वार्ड मजलिस है, वार्ड सभा है, उसकी मीटिंग होती है at least once per three months, ठीक है। इसका पंच या कोई भी मेंबर उसके बदले वहां पे प्रेजाइड करता है। लेकिन पूरे पूरे गांव की, पूरे हलके की, पूरे हल <clears throat> हलके मजलिस या ग्राम सभा की मीटिंग होती है ट्वाइस पर ईयर, उसका सरपंच या नायब सरपंच उसके बाद होता है। लेकिन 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 जो इस गांव से पंचेस और सरपंच डायरेक्टली इलेक्ट हो गए और बना हल्का पंचायत जिसमें पंचेस सरपंचेस है, उनका उनका भी मीटिंग होता है। देखो तीन तीन मीटिंग, एक तो गांव के पार्ट की मीटिंग, एक तो पूरे गांव की मीटिंग, एक तो गांव के पार्ट और गांव से जो पंचेस और सरपंच हुए हल्का पंचायत बना उनकी मीटिंग। उनकी meeting at least at least once होती है पर मंथ, ठीक है, जिसमें सरपंच और नायब सरपंच इसी की तरह होते हैं। अब इसमें वी एल डब्ल्यू होता है सेक्रेटरी, ये याद रखना, पांच साल की टर्म, डायरेक्ट इलेक्शन से सरपंच और <clears throat> पंचेस आते हैं, ये चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी। आप बोलोगे सर सेवेंटी थर्ड में हमने अलग पढ़ा, भाई ये जे एंड के का अलग एक्ट है तो अलग होगा ही ना, कॉमनली कॉमन सेंस है। अब यहां पे आपको यह जानना है कि हर एक हल्का पंचायत से गांव के पार्ट से पंच बना, पूरे गांव के पंच और सरपंच आए हल्का पंचायत में, हल्का पंचायत से जाएगा सरपंच और बनेगा इसका मेंबर। याद रखना है आपको, हल्के पंचायत के जो सरपंच हैं ना वो मेंबर ऑटोमेटिकली बन जाते हैं ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के, और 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 ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के ये <clears throat> sarpanch सारे आते हैं। बाकी ये जो बीडीओ स्टाफ है उसको छोड़ो फिलहाल, सरपंच सारे आते हैं, तो डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं सरपंच, ये याद रखना। ये नहीं सोचना कि सरपंच यहां पे इनडायरेक्टली इलेक्ट है ना, वो ऑलरेडी इलेक्ट है, फर्दर इलेक्शन करने की जरूरत नहीं, वो ऑलरेडी मेंबर है बीडीसी का, वो डायरेक्टली है इलेक्टेड बीडीसी में भी, क्योंकि इलेक्शन फर्दर होता नहीं। वो आते हैं, वो उनका एक्स ऑप्शन पता है ना, दो दो पोस्ट, उनका इधर भी पोस्ट है इधर भी पोस्ट है, मीटिंग इधर भी इधर भी करते हैं। तो वो ये नहीं सोचना, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं डायरेक्ट होते हैं यहाँ पे सरपंच का, दो दो इलेक्शन कराओगे क्या सरपंच का? तो याद रखो बीडीसी के सरपंच जो यहाँ पे हैं वो मेंबर होते हैं बीडीसी के, लेकिन सरपंच में जो चुना जाता है चेयरमैन या जो चेयरमैन कोई बनाया जाता है उसको याद रखना है आपको इलेक्टोरल कॉलेज चुनेगा, इनडायरेक्ट इलेक्शन बीडीसी के चेयरमैन का होता है। अब आप क्या याद रखोगे, इनकी मीटिंग और कौन प्रिजाइड करता है, डायरेक्ट इलेक्शन पंच सरपंच का होता है, बन गया हल्का पंचायत, हल्के पंचायत से जो सरपंच आएंगे बीडीसी में बैठेंगे, लेकिन बीडीसी में जो चेयरमैन होगा उसका इनडायरेक्ट इलेक्शन होगा, लोग वोट नहीं डालेंगे, इलेक्टोरल कॉलेज वोट डालेगा, उसमें सरपंच और पंचेस होंगे और वो इनडायरेक्टली इलेक्ट करेंगे। ये आपको याद रख, हाँ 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 ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बीडीसी का भी तो मीटिंग कराना होगा भाई, वंस इन मंथ होता है, जिस वंस इन मंथ होता है, और चेयरमैन इसका हेड होता है, प्रेसिडेंटिंग ऑफिसर नहीं तो वाइस चेयरमैन, ठीक है। बीडीओ इसका सेक्रेटरी है, टर्म पाँच साल की है, डायरेक्टली मेंबर इलेक्ट होते हैं और इनडायरेक्टली चेयरमैन इलेक्ट होता है। कौन इनडायरेक्टली इलेक्ट करता है चेयरमैन को? इलेक्टोरल कॉलेज। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैंने अभी आपको बोले। मैं चाहता हूं कि जो मैं मतलब चाहता हूं नहीं हूं, मैं सोचता हूं कि जो सवाल आएंगे दो तीन मार्क्स तो कम से कम इधर से तो आए। अरे ये तो बेसिक है, और मैंने जो सेक्शंस बताए एक तो आएगा उधर से जो मैंने आपको, वैसे सेक्शंस नहीं आएंगे लेकिन जो मैंने आपको बताया parts, removal of chairman important है, नो कॉन्फिडेंस मोशन और कैसे रिमूव हो जाएगा चेयरमैन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, not less than two by third majority of total membership, ठीक है। कौन से ग्राउंड्स पे, एक तो वही सेक्शन सिक्स जो ऊपर हमने देखा, और ये चीजें बॉडी कॉर्पोरेट, ये चीजें नहीं आ सकती, नहीं आ सकती, नहीं आ सकती, कम चांसेस है। पावर एंड फंक्शंस, देखो मैं कितना बड़ा वीडियो होगा, ओहो आपका टाइम अभी बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। पावर एंड फंक्शंस में, पावर एंड फंक्शंस में याद आपको रखना नहीं है कुछ, छोड़ दो, थोड़ा सा ऊपर पर से देख लो, ऊपर पर से देख लो। देखो हमारे पेड बैचेस में आप सबने पढ़ा हुआ है, रिवीजन करा हुआ है, एग्जाम दिया हुआ है, तो आपको भूलना नहीं है कुछ। मैं आपके लिए नहीं वीडियो नहीं बना रहा हूं, आप में से जिसने पढ़ा नहीं, चाहे वो पेड हो या, या यहाँ पे फ्री हो, उसके लिए वीडियो है। और उसके लिए ये ऐसा नहीं सोचना कि बस सर ने बता दिया आप बाकी चीजें छोड़ देंगे ना। कंसेप्चुअल क्लैरिटी तो आ-, आपको है भाई, छोड़ने की क्या जरूरत है। आ, प्रॉपर्टी एंड फाइनेंस में आप कुछ याद नहीं, कंडक्ट ऑफ बिजनेस में यही तो मैंने ऊपर बता दिया, वंस इन अ मंथ थोड़ा सा बता दिया मैंने एक ही जगह पे। अच्छा, इलेक्शंस का होल्ड करना ये इसमें है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, और ये ज़्यादा हो जाएगा अगर थोड़ा थोड़ा ऊपर ऊपर से देख लो। और ये टर्म याद रखना प्लीज़, 65 या 5 years which hour is earlier, state election commissioner हो सकता है ये आए। बाकी इसमें इतना सारा डिटेल है, मेरे हिसाब से हमने बहुत सारे वीडियोस इसके दिए, और जो हमारा पहला वीडियो था वो एक घंटे से ज़्यादा था, शायद डेढ़ घंटे का लेक्चर था वो। तो आप इसको देखो, मैं आपके लिए इसको स्क्रॉल धीरे धीरे कर रहा हूँ क्योंकि जो मुझे इंपॉर्टेंट लगा वो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि अब मैं ज़्यादा बताऊंगा तो आप फिर कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। District planning and development board को अक्टूबर 17 2020 को मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अमेंड किया। अमेंड कैसे कर सकता है ministry of home affairs sir? J and K का ये एक्ट है, तो जे एंड के का रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 है ना, उसी के बेसिस पे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने इसको अमेंड किया। तो पंचायत अदालत में ये याद रखना भाई, कोरम क्या होता है, और पंचायत अदालत के बारे में थोड़ा सा देख लेना। 30 ईयर यहाँ पे है, यहाँ पे 25 या और कोई एज नहीं लेना, यहाँ पे 30 ईयर एज है पंचायत अदालत का, याद रखना, ठीक है। पंचायत अदालत का अलग अलग एज है, वहां पे भी ऊपर एज देख लेना, और बस यही कोरम देख लेना, 3 मेंबर होने चाहिए कम से कम, 5 मेंबर से, 5 मेंबर जो टोटल है उनमें से 3 होने चाहिए कम से कम। बस बाकी मुझे नहीं लगता आप इस टाइम पे एक्स्ट्रा या बर्डन आपके दिमाग पे आना चाहिए।
<clears throat> थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कोई और ट्रिक भी थी शायद, हम्म, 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 हम्म। ना ना, बस आपके दिमाग पे ज़्यादा प्रेशर नहीं आना चाहिए, ठीक है। आपने जितना सीखा है, जितना पढ़ा है, उस पे यकीन करके आप एग्जाम सेंटर में जाइए। एग्जाम सेंटर में आप जाइए, जितना आपने पढ़ा है उसी पे यकीन करोगे। अगर आपको अपनी पढ़ाई पे शक होगा, चाहे आपने किसी भी इंस्टीट्यूट से पढ़ा होगा, चाहे आपने कहीं भी पढ़ा होगा, जहां से भी पढ़ा, टीचर्स सारे बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। कोई टीचर ऐसे नहीं चढ़ेगा यूट्यूब पे पढ़ाने या किसी कोचिंग सेंटर में ऑफलाइन पढ़ाने आपके लिए। उन, उनके पास एक्सपीरियंस होती है, जिससे भी पढ़ा है आपने बेस्ट पढ़ा है। यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स आपको बता दिए, वही आप याद रख, रख, रख के जाओ। मुझे लगता है कि तीन चार क्वेश्चन अगर आएंगे, तीन चार तो चलो तीन चार मान लेते हैं, तो मुझे लगता है तीन चार में कम से कम तीन तो उन बातों से आए जो मैंने बता दी। अच्छा, दो ही तो उन बातों से आए जो मैंने आपको बता दी, ठीक है ना। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, ये लेक्चर बहुत बड़ा बनेगा और इस स्टेज पे आपको बड़ा लेक्चर देना, आपको टेंशन देने की बात हो रही है फिर। ओके मेरे प्यारे बच्चों, बाय।